बोचपुरी सिने जगत में पवन सिंग और खेसारी लाल जैसे दिगध सुपरिश्टारों की अगर बात की जाये तो इनकी गाय की ही नहीं बलकि एक्टिंग भी इतने दमदार है कि इनकी फिल्में हिट नहीं बलकि सुपरिट हो जाती है अगर बोचपुरी के सुपरिश्टार पवन सिंग की फिल्मों की बात के जाये तो उन्होंने गदर बोचपुरी राजा कानून के इल्जाम जैसी कई सुपर हिट फिल्में करने के बाद इस इंड़स्टी में एक नया मुकाम हासिल किया है वहीं दूसरी और अपनी सुपर हिट फिल्मों से टकक कर देने वाले खेसारी लाल का बोल-बाला भी भोचपुरी इंड़स्टी में कम नहीं है बताते हैं कि सपूत संसार तेरी कसम जैसी सुपर हिट फिल्म में करने के बाद खेसारी लाल को दर्शकों ने अपनी सराकों पर बिठा लिया था वही कर्माई करने के मामले में भी इन दोनों सुपरिश्टारों की फिल्में पीछे नहीं रहती है रिपोर्ट्स की माने तो खेसारी लाल की एक फिल्म लगबग 3 करोण के आसपास कमाती है तो पवन सिंग की फिल्म भी रिलीज होने के बाद लगबग इतना ही कमाती है खेर अब देखने वाली बात यहीं कि इन सुपरिश्टारों की फिल्में इस साल भी एक दोसरे को टक कर देती है या नहीं लेकिन सबसे बड़ी बात तो यहीं कि दर्शकों को इस बात का खासा इंतजार रहता है नेक्स्ट नाइन न्यूसरूम से राहूल की रिपोर्ट